हिमाचल प्रदेश में शनिवार सुबह भूकंप के झटके महसूस किए गए। राष्ट्रीय भूकंप विज्ञान केंद्र के अनुसार रिक्टर पैमाने पर 3.2 की तीव्रता के साथ भूकंप सुबह सवा पाँच बजे हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला से 22 किलोमीटर पूर्व में आया। हालांकि इस भूकंप से जान माल के क्षति होने की सूचना नहीं है। बता दें, साल 2022 के आखिरी दिन भी हिमाचल प्रदेश के मंडी में भूकंप आया था। रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता 2.8 मापी गई थी। यह भूकंप के झटके जिला मंडी के नालू में आए थे। वहीं आपको बता दें, यह भूकंप के झटके जमीनी सतह के 5 किलोमीटर भीतर लगे थे। हालांकि राहत की बात रही कि भूकंप के झटकों की वजह से जान माल का कोई नुकसान नहीं हुआ था। दुनिया भर के अलग-अलग इलाकों में हर साल छोटे बड़े भूकंप आते रहते हैं। जानकारी की माने तो दुनिया भर में हर साल लगभग बीस हजार से ज्यादा भूकंप आते हैं। इनमें कुछ तो इतने मामूली होते हैं कि वे सिस्मोग्राफी पर दर्ज भी नहीं हो पाते। कुछ भूकंप इतने शक्तिशाली होते हैं कि भयंकर तबाही मचा देते हैं। भूकंप आने का कारण धरती के भीतर की उथल-पुथल बताई जाती है। हालांकि एक तथ्य ये भी है कि ये भूकंप के झटके लाखों की संख्या में होते हैं, लेकिन ज्यादातर झटके हल्के होने के कारण उनका पता नहीं लग पाता है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।